अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें मध्य प्रदेश current affairs से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका देखिए mppsc हो, प्रीलिम्स हो, या आप देखिए कि शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं आपके एमपी में वर्ग 1 2 3 के लिए, पुलिस कांस्टेबल, एसआई दरोगा, पटवारी, जेल प्रहरी, बहुत सारे एग्जाम होते हैं। तो इसमें आज हम लोग नवंबर 2022 में जो घटनाएं घटी हैं उनका एक ओवरव्यू ले लेंगे। आपकी परीक्षाओं के लिए कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हैं उन्हें एक-एक करके देख लेंगे। अभी तक हम लोग जनवरी से लेकर अक्टूबर 2022 की सभी घटनाओं को कवर कर चुके हैं। मध्य प्रदेश current affairs 2022 के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, वहां जाकर आप लोग उन्हें देख सकते हैं सभी क्रम, सभी क्लासों को क्रम से। देखिए मध्य प्रदेश दिखाई दे रहा है, ये आप देखेंगे मध्य प्रदेश की स्थापना की बात करें तो 1 नवंबर 1956 में इसे आप लोगों ने क्या, आप लोगों का मध्य प्रदेश का गठन होता है। इससे आप देखिए उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, 5 राज्यों की सीमा लगती है। विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं। और आप देखेंगे कि यहाँ का जो हाईकोर्ट है उसकी मुख्य, मुख्य ब्रांच जबलपुर में देखने को मिलेगा। और जबलपुर को आप लोग न्यायिक राजधानी भी कहते हैं। और इसकी 2 खंडपीठ है, एक इंदौर में, दूसरी ग्वालियर में, ठीक है। और क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर आता है, पहले पर आपका राजस्थान है, दूसरे पर मध्य प्रदेश है। ये आप देख लीजिए, ये सबसे उत्तर में आप देखिए मुरैना है, सबसे दक्षिण में बुरहानपुर, सबसे पश्चिम में अलीराजपुर और सबसे पूर्व में आप लोगों को सिंगरौली देखने को मिलता है। जो मानक समय रेखा है ना, वो सिंगरौली से जाती है केवल एक जिले से मध्य प्रदेश के। कर्क रेखा भी मध्य प्रदेश से जाती है। ये आप लोग बताइए कितने जिलों से होकर जाती है। इसमें पहली खबर है आपकी, 2 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने रविंद्र भवन भोपाल में ग्यारह चौदह सौ सतहत्तर यानी कि एक हजार चार सौ सतहत्तर लाडली लक्ष्मी बेटियों को उच्च शिक्षा के लिए एक करोड़ पचासी लाख रुपए की राशि अंतरित करते हुए लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 का शुभारंभ किया है। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने महिला बाल विकास द्वारा प्रकाशित लाडली लक्ष्मी योजना पुस्तिका का विमोचन भी किया है। और पुस्तिका में योजना प्रारंभ होने से लेकर अब तक की विकास यात्रा का विस्तार से उल्लेख मिलता है इसमें। और मुख्यमंत्री ने योजना के तहत महाविद्यालय में प्रवेश लेने वाली बेटियों को प्रतीक स्वरूप राशि के राशि के चेक भी सौंपे हैं। और मुख्यमंत्री ने लाडली लक्ष्मी योजना प्रारंभ होने की पृष्ठभूमि की जानकारी देते हुए बताया कि 2005 में उन्होंने मुख्यमंत्री बनने के बाद लाडली लक्ष्मी योजना तैयार करवाई। 2007 से प्रारंभ की गई थी ये, कब? 2007 से। और इस योजना में 43 लाख से अधिक लाडली लक्ष्मी या परिवार के सदस्यों के साथ जुड़ चुके हैं।
और मुख्यमंत्री ने बताया कि लाडली लक्ष्मी योजना को शिक्षा से जोड़ा गया है और विभिन्न कक्षाओं में उत्तीर्ण होने पर बेटियों के लिए प्रोत्साहन राशि का भुगतान करने के लिए व्यवस्था की गई है और लाडली लक्ष्मियों को महाविद्यालय में प्रवेश के लिए सहायता देने के लिए लाडली लक्ष्मी योजना जीरो प्रारंभ की गई और अब महाविद्यालय की फीस की व्यवस्था राज्य सरकार करेगी। और बाल महिला बाल विकास के अपर मुख्य सचिव अशोक शाह ने कहा कि लाडली लक्ष्मी योजना के तहत कक्षा बारहवीं की उत्तीर्ण करने वाली महाविद्यालय जाने पर बेटी को पच्चीस हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी और उन्हें शिक्षित कर करियर का चयन करने में मदद भी होगी। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने भोपाल में तात्या टोपे स्टेडियम के पीछे विकसित लाडली लक्ष्मी वाटिका का लोकार्पण किया है। और मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार ने हर जिले में एक पार्क लाडली लक्ष्मी बेटियों के नाम विकसित करने का निर्णय लिया है। और तात्या टोपे स्टेडियम कहाँ है? भोपाल में, आपकी राजधानी में। अगली खबर आप देखेंगे 2 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में भारत माता चौराहे पर लाडली लक्ष्मी पथ का लोकार्पण किया है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि भोपाल में भारत माता चौराहे से पॉलिटेक्निकल, पॉलिटेक्निकल चौराहे तक मार्ग जो अभी स्मार्ट सिटी तक सड़क के नाम से जाना जाता है, अब वो लाडली लक्ष्मी पथ के रूप में जाना जाएगा। और मुख्यमंत्री ने बेटियों के सम्मान से बड़ा कोई दूसरा सम्मान नहीं है और राज्य सरकार ने तय किया है कि प्रदेश के सभी बावन जिलों में लाडली लक्ष्मी पथ विकसित किए जाएंगे और इन पथ के दो दोनों ओर बालिकाओं और महिलाओं के कल्याण और उन्नति के लिए संचालित योजनाओं, महिला सशक्तिकरण से संबंधित जानकारियां प्रदर्शित की जाएंगी और इससे मां बहन बेटियां और समाज जागरूक होगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि बड़े लोगों की बजाय अब बेटियों के नाम पर प्रदेश की सड़कों का नामकरण किया जाएगा। अच्छी पहल है। और बेटियां आप देखिए कहीं किसी क्षेत्र में पिछड़ी नहीं है, जहां उन्हें मौका मिल रहा है वो बेहतर करतब दिखा पा रही हैं। ठीक है, 3 नवंबर 2022 को केंद्र सरकार के जनजातीय कार्य मंत्रालय के अंतर्गत देश के एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय के लिए बेंगलोर में आयोजित तीसरे नेशनल कल्चरल फेस्ट में मध्य प्रदेश ने देश में तीसरा स्थान हासिल किया है। कौन सा? तीसरा। और इस फेस्ट में 13 विभिन्न विधाओं में मध्य प्रदेश के विद्यार्थियों ने अपनी जगह बनाई और मध्य प्रदेश के जनजातीय कार्य विभाग के अधीन संचालित एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय के लगभग 80 जनजातीय विद्यार्थियों ने फेस्ट में यह उपलब्धि प्राप्त कर प्रदेश का नाम रोशन किया है। और 3 दिवसीय इस कल्चरल फेस्ट में शासकीय उपशास्त्रीय गायन, वाद, वाद्य वादन, एकला, एकल और समूह गायन, तत्कालिक चित्रकारी, नाटक, जनजातीय समूह नृत्य, लोक नृत्य और समूह गायन जैसी विधाओं के अलावा कहानी पाठ, सृजनात्मक लेखन, स्पेलवी और वाद विवाद प्रतियोगिताएं भी होंगी। और ई एम आर एस इंदौर के साक्षी मीडिया और राजा राम ने प्रश्नोत्तरी में पहला स्थान प्राप्त किया है और साक्षी ने अंग्रेजी भाषा में भी पहला स्थान प्राप्त किया है। हिंदी वाद विवाद में ई एम आर एस इंदौर की वैष्णवी वास्कले और P V T G E M R S Indore की नेहा यशवंत ने प्रथम स्थान प्राप्त किया था। और अंग्रेजी वाद विवाद में ई एम आर एस इंदौर के सौम्य राय ने प्रथम स्थान प्राप्त किया।
और आप देखिए ई एम आर एस इंदौर की हिमांगी खपड़े ने इस स्पेल बी में दूसरा स्थान हासिल किया है और ई एम आर एस बड़वानी की कार्तिकेय डोडवे ने हिंदी भाषण में दूसरा और ई एम आर एस पाली के तीर्थ सिंह ने काव्य पाठ में तीसरा स्थान हासिल किया है। और ई एम आर एस बुदनी की भारती बिघेले ने उपशास्त्रीय गायन में द्वितीय स्थान और धनसोर के आशीष मिश्रा ने शास्त्रीय गायन में तीसरा स्थान प्राप्त किया है। और देशभक्ति समूह गायन में ई एम आर एस बड़वानी का दल तृतीय रहा है। और जनजातीय एकल गीत गायन में ई एम आर एस बुदनी की रंगीता ने पहला मुकाम हासिल किया है। और साथ ही आप देखिए उपशास्त्रीय एकल गायन में ई एम आर एस तामिया की आशीष भारती ने तीसरा स्थान प्राप्त किया है। क्या? तीसरा स्थान प्राप्त किया है। और आप देखें 4 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश राज्य शासन ने प्रदेश में 31 जनवरी से 11 फरवरी 2023 तक होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 के पांचवें संस्करण के आयोजन के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में आयोजन सह समन्वय समिति का और मुख्य सचिव की अध्यक्षता में कार्यकारी समिति गठित की है। ये मध्य प्रदेश में होने वाले हैं ना। और मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में गठित इस समिति में केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री सह अध्यक्ष और खेल युवा कल्याण मंत्री मध्य प्रदेश उपाध्यक्ष होंगे। और मुख्य सचिव मध्य प्रदेश शासन, केंद्रीय सचिव युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय, अपर मुख्य सचिव सामान्य प्रशासन, गृह और वित्त विभाग समिति के सदस्य होंगे और प्रमुख सचिव खेल और युवा कल्याण विभाग मध्य प्रदेश को सदस्य सचिव मनोनीत किया गया है। और आप देखेंगे आयोजन सह समन्वय समिति में पुलिस महानिदेशक पुलिस मुख्यालय मध्य प्रदेश, महानिदेशक भारतीय खेल प्राधिकरण नई दिल्ली, संचालन खेल और युवा कल्याण मध्य प्रदेश, भारतीय ओलंपिक संघ के प्रतिनिधि और अध्यक्ष महासचिव school games federation of India को सदस्य बनाया गया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 के लिए कार्यकारी समिति के अध्यक्ष मुख्य सचिव होंगे और समिति के सह अध्यक्ष सचिव केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय होंगे। अपर मुख्य सचिव उच्च शिक्षा और लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण सामान्य प्रशासन गृह वित्त विभाग समिति के सदस्य मनोनीत किए गए हैं। और प्रदेश सचिव ऊर्जा और लोक निर्माण खेल और युवा कल्याण, औद्योगिक नीति निवेश प्रोत्साहन, स्कूल शिक्षा पर्यटन संस्कृति नगरीय विकास एवं आवास और परिवहन जनसंपर्क विभाग को सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। और आप देखिए पुलिस महानिदेशक मध्य प्रदेश, महानिदेशक भारतीय खेल प्राधिकरण नई दिल्ली, संचालन खेल और युवा कल्याण मध्य प्रदेश, संचालक खेल खेलो इंडिया नई दिल्ली, अपर पुलिस महानिदेशक अग्निशमन मध्य प्रदेश, वरिष्ठ निदेशक भारतीय खेल प्राधिकरण खेलो इंडिया खेलो इंडिया नई दिल्ली, अध्यक्ष महासचिव school games federation of India, भारतीय ओलंपिक संघ, मध्य प्रदेश ओलंपिक संघ के प्रतिनिधि, मंडल रेल प्रबंधन भोपाल मंडल, भारतीय रेलवे मध्य प्रदेश और संचालन दूरदर्शन भोपाल और राज्य के दो प्रमुख खेल खिलाड़ी खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 की कार्यकारी समिति के सदस्य होंगे इसमें। और आयोजन सह समन्वय समिति खेल और युवा कल्याण विभाग और कार्यकारी समिति के माध्यम से खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 को नियंत्रण नियंत्रण, प्रबंधित, व्यवस्थित और विशासित करेगी और कार्यकारी समिति खेलो इंडिया यूथ गेम्स के सुचारू संचालन, पर्यवेक्षण, निगरानी के साथ आयोजन सह समन्वय समिति के समग्र मार्गदर्शन में विभिन्न एजेंसियों के बीच समन्वय का कार्य करेंगी। और कार्यकारी समिति खेलो इंडिया यूथ गेम्स के स्थानों के अधोसंरचना विकास की निगरानी और क्रियान्वयन एजेंसियों के कार्यों की समीक्षा भी करेंगी। ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 4 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश कुटीर एवं ग्राम उद्योग विभाग द्वारा हावकरण बुनाई के लिए राज्य स्तरीय कबीर बुनकर पुरस्कार 2020-21 और 21-22 और उत्कृष्ट हस्तशिल्प शिल्प के सृजन के लिए राज्य स्तरीय विश्वकर्मा पुरस्कार 2021-22 सम्मान समारोह आयोजित किया गया है। और भोपाल हाट में आयोजित समारोह में शिल्पियों को सम्मान स्वरूप शॉल, प्रमाण पत्र और तामपत्र देकर सम्मानित किया गया है। और इस दौरान आयुक्त हथकरघा सह प्रबंध संचालक संत रविदास मध्य प्रदेश हस्तशिल्प एवं हथकरघा विकास निगम भोपाल अनुभा श्रीवास्तव ने बताया कि शिल्पियों और बुनकरों की पुरस्कृत कृतियों की प्रदर्शनी भी समारोह स्थल पर लगाई गई और इस समारोह में छह बुनकरों और छह शिल्पियों को सम्मानित किया गया है। 2020-21 के लिए कबीर बुनकर पुरस्कार प्रथम पुरस्कार चंदेरी की वसीम मोहम्मद को, द्वितीय पुरस्कार चंदेरी की रेखाबाई कोहली और तृतीय पुरस्कार महेश्वर की मूलचंद श्रवण सरवनेकर को दिया गया है। ये नाम जरूर याद रखिएगा। और 2021-22 का कबीर बुनकर प्रथम पुरस्कार चंदेरी की मोहम्मद वसीम, द्वितीय पुरस्कार बागोर जिला शिवपुरी के महेश कोहली और तीसरा पुरस्कार चांदी के राजू पंथी को दिया गया है। और प्रथम पुरस्कार के लिए एक लाख रुपए, द्वितीय पुरस्कार के लिए पचास हजार और तृतीय पुरस्कार के लिए पच्चीस हजार रुपये का चेक दिया जाता है। और इस प्रकार हस्तशिल्प के लिए 2021-22 का विश्वकर्मा का प्रथम पुरस्कार उज्जैन के मोहम्मद एहसान छिपा, द्वितीय पुरस्कार भोपाल की हीरामन उबती और तृतीय पुरस्कार भोपाल के धर्मेंद्र रोहर को दिया गया है। और इसके अतिरिक्त प्रोत्साहन श्रेणी में तीन पुरस्कार हयात गुट्टी, इकबाल और बनवारी लाल झारिया को दिए गए हैं। विश्वकर्मा पुरस्कार में प्रथम पुरस्कार के लिए राशि एक लाख रुपए, द्वितीय पुरस्कार के लिए पचास हजार और तृतीय पुरस्कार के लिए पच्चीस हजार रुपए की जा, दी जाती है। और साथ ही जो प्रोत्साहन स्वरूप चयनित शिल्पियों को पंद्रह पंद्रह हजार रुपए की राशि प्रदान की जाती है। तो ये पुरस्कार जरूर याद रखिए, इनसे क्वेश्चन पूछ लेता है कई बार। अगली खबर की तरफ चलते हैं। इस 6 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश नगर भोपाल नगर निगम भोपाल द्वारा शहर में सार्वजनिक परिवहन के लिए गठित BCLL को कोची कोची में अर्बन मोबिलिटी अवार्ड 2022 प्रदान किया गया है। और निगम को यह award city with most innovative finance mechanism for transport category के लिए दिया गया है। और यह अवार्ड समारोह कोच्चि में होटल हयात में हुआ है, जहां निगमायुक्त के वी के वी एस चौधरी और अपर आयुक्त सी पी गोहिल और एम आई सी सदस्य मनोज राठौर ने अवार्ड लिया है। यह अवार्ड राज्य के आवासीय और शहरी विकास मंत्री कौशल किशोर ने दिया है। और BCLL ने अगस्त 2021 में निजी भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए नवाचार किया था और इसके चलते केंद्र शासित अमृत योजना की 150 बसों का संचालन ग्रास कास्ट मॉडल पर शुरू किया गया है और उक्त बस संचालन के लिए राजस्व जुटाने हेतु निविदाएं आमंत्रित की गई, जिसके चलते अलग से एजेंसियों का चयन किया गया है। और बीसीएलएल के इस सूत्र को देश भर में सरा, देश भर में सराहना मिली है और प्रदेश के अलावा केंद्र सरकार ने भी इस मॉडल को सराहा है। वर्तमान में 20 मार्गों पर बीसीएलएल द्वारा तीन सौ बावन बसों का संचालन किया जा रहा है और जिनमें रोजाना डेढ़ लाख रुपए से ज्यादा यात्री सफर करते हैं। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये चार नवंबर 2022 को राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने देव प्रबोधिनी एकादशी पर सात दिवसीय अखिल भारतीय कालिदास समारोह 2022 का शुभारंभ किया है। यह समारोह चार नवंबर दो हजार चार नवंबर से दस नवंबर 2022 तक अखिल तक आयोजित किया गया है जाएगा। और इसमें आप देखेंगे इस समारोह का शुभारंभ कालिदास संस्कृति अकादमी के पंडित के पंडित सूर्यनारायण व्यास संकुल सभागृह में विक्रम विश्वविद्यालय और कालिदास संस्कृत अकादमी मध्य प्रदेश संस्कृति परिषद के तत्वाधान में हुआ है। इस समारोह में पद्म भूषण बुद्धादित्य मुखर्जी सितार वादन से जुड़ी है, पद्मश्री डॉक्टर पुरु दधीच एक कथक नृत्य से, वासुदेव कामत एक चित्रकला से, रंगमर रंगकर्मी एवं प्रसिद्ध अभिनेता राजीव वर्मा को राज्य शासन के प्रतिष्ठित अलंकरण राष्ट्रीय कालिदास सम्मान से विभूषित किया गया है। पहली बार यह चारों सम्मान कालिदास समारोह में दिए गए हैं। और राज्यपाल ने इस अवसर पर रघुवंशम में लगी प्रदर्शनी और अश्विनी शोध संस्थान महिदपुर द्वारा लगाई गई सिक्कों की प्रदर्शनी का शुभारंभ शुभारंभ कर अवलोकन किया। राज्यपाल ने परिसर में हथकरघा एवं हस्तशिल्प मेले का शुभारंभ किया। इस समारोह में उपस्थित अतिथियों द्वारा पुस्तक दुर्वा और मेघदूत के भोजपुरी अनुवाद और कालिदास राष्ट्रीय चित्रकला प्रदर्शनी के ब्रोशर का विमोचन किया गया है। और आप देखेंगे कि अखिल भारतीय कालिदास समारोह उज्जैन शहर में प्रत्येक वर्ष आयोजित किया जाने वाला एक सात दिवसीय समारोह है, जो कालिदास, वात्स्यायन, भर्तृहरि जैसे संस्कृत के साहित्यकारों से परिचित है और शिव मंगल सिंह सुमग, प्रभाकर माजवे, गजानन माधव मुक्तिबोध, पंडित सूर्य नारायण व्यास जैसे हिंदी लेखकों की सराहना करते हैं। अखिल भारतीय कालिदास समारोह के दौरान कई नाटकों का मंचन भी किया जाता है, जो सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक आदि विषयों की एक विस्तृत श्रृंखला को दर्शाते हैं। भारतीय शास्त्रीय कार्यक्रमों में कुछ कलाकारों के अलावा कई दिग्गज भी प्रदर्शन करते हैं और जिनकी संगीत क्षेत्र में यात्रा अभी शुरू हुई है। और याद रहे, भारत के पहले पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उन्नीस सौ अंठावन में पहली बार इस समारोह का उद्घाटन किया था। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उज्जैन में द्वितीय अखिल भारतीय कालिदास समारोह का उद्घाटन करने का गौरव प्राप्त है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, पूछ सकता है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये सात नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मध्य प्रदेश स्थापना दिवस कार्यक्रम श्रृंखला में केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, केंद्रीय इस्पात और ग्रामीण विकास राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते और राज्य के मंत्रीगण, सांसद और विधायकों द्वारा सभी बावन जिलों में जिला स्तरीय पुरस्कार वितरण समारोह में उत्कृष्ट कार्य करने वाले आठ हजार, ये आप देखेंगे आठ हजार छह सौ तिरानवे लोगों को पुरस्कार दिया गया है, पुरस्कृत किया गया है। भोपाल राज्य स्तरीय पुरस्कार वितरण समारोह में सौ व्यक्तियों को पुरस्कार प्रदान किए गए हैं और मुरैना जिले में दो सौ सत्ताईस और शिवपुर में आप देखिए एक सौ इक्यावन लोगों को उत्कृष्ट कार्य करने के लिए पुरस्कार दिए गए हैं। मंडला में इक्यावन लोगों को, हरदा में पचास लोगों को, छिंदवाड़ा में दो सौ दस लोगों को, और बड़वानी में 300 लोगों को, इंदौर में 150, अलीराज में 345 और भिंड में दो सौ पंचानवे, रायसेन जिले में 75 लोगों को उत्कृष्ट कार्य के लिए चुना गया। जबलपुर में 238, कटनी में एक सौ बयासी, देवास में 70, सागर में 50, अनूपपुर में 100, पन्ना में दो सौ अंठावन, ग्वालियर में 22, अशोकनगर में 312, रामगढ़ में 50, राजगढ़ में, डिंडोरी में पैंसठ, नीमच में बहत्तर, बालाघाट जिले में 230 लोगों को और जिला स्तरीय समारोह में पुरस्कार सम्मानित किए गए। छतरपुर की बात करें तो इसमें 75, धार में 220, झाबुआ में दो सौ पंचानवे, खरगोन में 100, बुरहानपुर में 613, सतना में 115, सिंगरौली में तीन सौ संतानवे, दतिया में 111, बैतूल में 25, नरसिंहपुर में पैंसठ लोगों को पुरस्कार दिया गया। और नर्मदापुरम में 300, शहडोल में 102, उज्जैन में 160, रतलाम में 350, मंदसौर में 25, उमरिया में 75, दमोह में 20 और टीकमगढ़ में 160, निवाड़ी में 315, रीवा में 400, सीधी में 105, गुना में एक सौ सैंतालीस, नीमच में 72 और विदिशा में 100, सीहोर में 60 लोगों को दिया गया है पुरस्कार। और सिवनी में आप देखें 120 लोगों को जिला स्तरीय समारोह में पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। खंडवा में 140, शाजापुर में 73, आगर मालवा में 243, शिवपुरी जिले में 173 लोगों को उत्कृष्ट कार्य के लिए जिला स्तरीय पुरस्कार वितरण कार्यक्रम में पुरस्कार दिए गए हैं। तो इन पुरस्कारों को भी याद रख लीजिए। ये सात नवंबर 2022 को राज्य राज्य शिक्षा केंद्र के संचालक धनराज राजू एस ने धनराजू एस ने बताया कि राष्ट्रीय मीन्स कम मेरिट स्कॉलरशिप परीक्षा में इस वर्ष मध्य प्रदेश से रिकॉर्ड दो लाख बावन हजार से अधिक विद्यार्थियों ने सहभागिता की है, यानी कि भाग भाग लिया है। और संचालक ने बताया कि गत वर्षों में इस छात्रवृत्ति परीक्षा में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों की संख्या 2009-19 की में अधिकतम एक लाख ही रही और इस वर्ष इस परीक्षा के सुचारू आयोजन के लिए संपूर्ण प्रदेश में 811 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। छात्रवृत्ति के लिए कुल दो लाख बावन हजार चार सौ दस विद्यार्थियों ने परीक्षा दी है। और संचालक ने बताया कि पूर्व वर्ष तक इसे परीक्षा के लिए आवेदन प्रक्रिया एमपी ऑनलाइन कियोस्क से होती थी और जिसके स्थान पर इस वर्ष राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा मोबाइल ऐप एप्लीकेशन प्रणाली विकसित कर शालाओं के प्राध्यापकों के माध्यम से विद्यार्थियों के पंजीयन की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। और आप देखें राष्ट्रीय मीन्स कम मेरिट परीक्षा का उद्देश्य आर्थिक रूप से कमजोर किंतु प्रभाव प्रभावशाली छात्रों का चयन कर छात्रवृत्ति प्रदान करना है। और इस परीक्षा के लिए राज्य में स्तर केवल शासकीय और शासकीय अनुदान प्राप्त अथवा स्थानीय निकायों द्वारा संचालित विद्यालयों में कक्षा आठवीं में नियमित रूप से अध्ययन ऐसे विद्यार्थियों ही पात्र होंगे जिन्होंने कक्षा सातवीं में कम से कम सी ग्रेड प्राप्त किया हो। और छात्र छात्राओं के अभिभावक की वार्षिक आय तीन लाख पचास हजार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए। और छात्रवृत्ति के लिए मध्य प्रदेश राज्य हेतु केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा छह हजार चार सौ छियालीस छात्रों का कोटा निर्धारित किया है। इसमें चयनित छात्रों को कक्षा नौवीं से बारहवीं तक बारह हजार रुपये प्रतिवर्ष मान से छात्रवृत्ति एक तरह से प्राप्त होगी कि बच्चे पढ़ सकें आगे, ठीक है।
अगली खबर है आपकी, ये सात नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में आयोजित समारोह में छतरपुर कलेक्टर संदीप जी आर और बड़वानी कलेक्टर शिवराज सिंह को प्रधानमंत्री आवास योजना में पूरे मध्य प्रदेश में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए मुख्यमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया है। और छतरपुर के collector GR collector Sandeep GR को प्रधानमंत्री आवास योजना पीएमएवाई ग्रामीण में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए, जबकि बड़वानी कलेक्टर शिवराज सिंह को प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए मुख्यमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में दोनों कलेक्टरों को पुरस्कार के साथ ही दोनों जिलों के लिए दस लाख दस दस लाख रुपए की नगद राशि भी मिली है। और छतरपुर कलेक्टर संदीप जीआर के नेतृत्व में जिले में पीएमएवाई के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में पात्र लाभार्थियों को पक्के मकान उपलब्ध कराने के लिए राज्य भर में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। और संदीप जीआर ने बताया कि पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग ने उन्हें उज्जैन में जिला परिषद के सीईओ के रूप में तैनात रहने के दौरान उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए पीएमएवाई ग्रामीण में राज्य स्तरीय पुरस्कार भी प्रदान किया था। और संदीप जीआर के छतरपुर जिले के कलेक्टर बनने के बाद से जिला विभिन्न क्षेत्रों में अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। यह पिछले सात महीनों से सीएम हेल्पलाइन निपटान में शीर्ष पांच रैंकिंग में से एक है में है। पिछले तीन महीनों से देश में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम में तीसरे स्थान पर है। छतरपुर को भारत सरकार की नीति आयोग के एडीपी में देश के 112 सबसे अविकसित जिलों में शामिल किया गया है। और मध्य प्रदेश नगरीय प्रशासन और विकास विभाग को केंद्र सरकार की पीएमएवाई और पीएम स्वनिधि स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजनाओं के तहत सीएम उत्कृष्टता पुरस्कारों के लिए चुना गया है, जिसमें आप देखिए बड़वानी जिले में राज्य ने राज्य में पीएमएवाई शहरी में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। और याद रहे अस ग्राम ट्रस्ट परिसर ने 1980 में से कुष्ठाग्रम कुष्ठ कुष्ठाश्रम में रहने वाले कुष्ठ रोगियों के लिए बड़वानी कलेक्टर शिवराज सिंह द्वारा छियासठ आवास स्वीकृत किए गए। और झुग्गी झोपड़ी और क्षेत्र अगरिया फलिया में उनतीस परिवारों को भी पीएम आवास प्रदान किया गया है, प्रधानमंत्री आवास, जिनके पास घर नहीं है उनके लिए। ये आप देखेंगे 9 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक होती है और मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में सार्वजनिक वितरण प्रणाली और अन्य कल्याणकारी योजनाओं में मुख्यमंत्री युवा अन्नदूत योजना लागू करने की अनुमति देने के साथ ही आई कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। और मंत्रिपरिषद द्वारा जनजातीय कार्य विभाग की तेईस सी एम राइज योजना के उच्चतर माध्यमिक शाला भवन निर्माण की छह सौ अठहत्तर करोड़ बयासी लाख पच्चीस हजार रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति देने का निर्णय लिया है। और निर्णय के अनुसार सीएम राइज योजना में तेईस स्कूल भवन निर्माण कार्यों में से ग्यारह कार्यों की निर्माण एजेंसी परियोजना क्रियान्वयन इकाई लोक निर्माण विभाग, छह कार्यों की निर्माण एजेंसी भवन के विकास निगम और छह कार्यों के निर्माण एजेंसी मध्य प्रदेश पुलिस हाउसिंग और अधोसंरचना विकास निगम को बनाया गया है। और इसके साथ ही जनजातीय कार्यों को वित्तीय वर्ष के पूंजीगत मद में प्रावधानित बजट से सीएम राइज योजना में निर्माण कार्यों को स्वीकृत किए जाने के लिए सूचकांक से युक्त रखे जाने की अनुमति दी गई है।
और आप देखें, मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में सार्वजनिक वितरण प्रणाली और अन्य कल्याणकारी योजनाओं में मुख्यमंत्री युवा अन्नदूत योजना लागू करने की अनुमति दी है। और इसमें उद्यम क्रांति योजना के प्रथम चरण में आठ सौ अट्ठासी बेरोजगार युवाओं को बैंक ऋण से वाहन उपलब्ध कराया जाएगा और इसे लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली और अन्य कल्याणकारी योजनाओं में आवंटित राशन सामग्री को प्रदान केंद्र से उचित मूल्य दुकानों तक परिवहन कराया जाएगा। और मंत्रिपरिषद ने नरवई जलाने नरवाई जलाने की प्रथा को हस्तां हतोत्साहित करने और कृषि यंत्रीकरण को बढ़ावा, भूमि में नमी का संरक्षण करने के लिए फसल अवशेष प्रबंधन योजना को संचालित करने का निर्णय लिया है। योजना में उपयोगी शक्ति चालित कृषि यंत्रों को चिन्हित कर कृषकों द्वारा इन्हें क्रय करने पर अनुदान उपलब्ध कराया जाएगा। लघु सीमांत महिला एससी और एसटी कृषकों को पचास प्रतिशत और अन्य कृषकों को चालीस प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा। योजना का क्रियान्वयन कृषि अभियांत्रिकी संचालनालय द्वारा किया जाएगा। और मंत्रिपरिषद ने ग्रामीण युवाओं को बैंक ऋण आधार पर कस्टम प्रोसेसिंग केंद्र स्थापना के लिए अनुदान सहायता उपलब्ध कराने हेतु नवीन योजना प्राथमिक प्रसंस्करण को प्रोत्साहन योजना को संचालित करने का निर्णय लिया है। योजना का क्रियान्वयन कृषि अभियांत्रिकी संचालनालय द्वारा किया जाएगा। मंत्रिपरिषद ने मुख्यमंत्री मत्स्य विकास योजना को आगामी दो वर्षों बाईस तेईस और तेईस चौबीस के लिए लागू करने का निर्णय लिया है। योजना दो वर्षों में प्रदेश में मत्स्य पालन को बढ़ावा देने और मत्स्य उत्पादन वृद्धि के लिए सौ करोड़ रुपए व्यय भी किया जाएगा। इस तरह की योजनाओं के बारे में जरूर याद रखा करिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार, ठीक है। अगली खबर है आपकी, तेरह नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश के भिंड जिले की पैरा कायाकिंग खिलाड़ी पूजा ओझा को केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ दिव्यांगजन श्रेणी खेल के लिए चयनित किया गया है। इनका क्या नाम है? पूजा ओझा है। और कहाँ, किस खेल से जुड़ी हुई है? पैरा काय, कायाकिंग खिलाड़ी है। और एशियन पैरा चैंपियनशिप की रजत पदक विजेता खिलाड़ी पूजा ओझा को यह सम्मान तीन दिसंबर को नई दिल्ली में आयोजित समारोह में दिया जाएगा। और याद रहे, अगस्त माह में कनाडा में आयोजित आईसीएफ वर्ल्ड पैरा कैनो कैनिंगशिप 2022 में पूजा ओझा ने अपने कोच मयंक ठाकुर के मार्गदर्शन में रजत पदक जीता था। और याद रहे, भारतीय कायाकिंग एंड कैनोइंग एसोसिएशन और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के सहयोग से पूजा इस प्रतियोगिता में भाग लेने गई थी। और पूजा को यह सम्मान सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा दिया जा रहा है। और सर्वश्रेष्ठ दिव्यांगजन श्रेणी में खेल में पूजा सहित देश भर के छह सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों का चयन किया गया और पूजा मध्य प्रदेश से चयनित एकमात्र खिलाड़ी हैं। क्या है? एकमात्र खिलाड़ी है ये मध्य प्रदेश की। अगली खबर आप देखेंगे, ये आपकी चौदह नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने यूएस के कॉन, कॉन्सुलेट जनरल महावाणिज्य दूत मेचेल हेंकी ने, ने भेंट की है। और इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा है कि मध्य प्रदेश और यूएस के मध्य विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने की व्यापक संभावनाएं हैं।
और यूएस मुख्यमंत्री ने यूएस के कॉन्सुलेट जनरल मिचेल हेंकी को जनवरी में हो रही ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के लिए भी आमंत्रित किया है, यानी कि बुलाया है, आमंत्रण दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा है भारत और यूएस के मध्य विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने की व्यापक संभावना है और द्विपक्षीय व्यापार और निवेश की प्राथमिकताओं पर कार्य करने के लिए यह बैठक महत्वपूर्ण है। और गत तीन वर्ष में मध्य प्रदेश ने यूएस में होने वाले निर्यात में वृद्धि हुई है और 2019-20 में पाँच बिलियन यूएस डॉलर का निर्यात हुआ। वहीं आंकड़ा आप देखेंगे 2020-21 में बढ़कर एक दशमलव अट्ठाईस और वर्ष 2021-22 में बढ़कर एक दशमलव तैंतीस बिलियन यूएस डॉलर हो गया है। और मुख्य रूप से जो उत्पाद मध्य प्रदेश से यूएस निर्यात होते हैं उनमें बासमती चावल हो गया, दवाइयां हो गई, सूती वस्त्र हो गए, खाद तेल आदि आप देखेंगे इसमें शामिल हैं। आयात का मतलब होता है आप लोग कुछ खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब होता है कुछ खरीद रहे हैं। मुख्यमंत्री ने बताया कि निवेश के रूप में मध्य प्रदेश की केंद्रीय और आदर्श भूमिका है और देश के करीब 60% भूभाग को मध्य प्रदेश से आसानी से कवर किया जा सकता है और राज्य सरकार द्वारा निवेशकों से नियमित संवाद होता है। और यूएस एवं मध्य प्रदेश की उन्नत विनिर्माण, renewable energy, machinery equipment, automobile, pharma और चिकित्सा उपकरण क्षेत्रों में साझेदारी है। और ऐसे यूएस एवं मध्य प्रदेश की सरकारी संस्था एमपीआईडीसी और यूएसटीडीसी डीए के मध्य एमओयू कर आ और आगे ले जाया जा सके सकता है। और प्रदेश में कृषि विकास, उद्यानिकी और खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में बहुत अच्छा आधार स्थापित है। मध्य प्रदेश भारत में गेहूं का सबसे बड़ा निर्यातक राज्य है और इस क्षेत्र में भी यूएस के साथ साझेदारी कर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर निवेश की संभावनाएं तलाशी जा रही हैं। और कौशल विकास एवं प्रशिक्षण, नवाचार और अनुसंधान एवं विकास के क्षेत्र में centre for excellences, incubation centre और कॉमन फैसिलिटी सेंटर को यूएस कंपनियों के साथ साझेदारी कर स्थापित करने के प्रयास हैं। और प्रदेश में स्मार्ट सिटी विकास में साझेदारी एवं नवाचार के नवीन अवसर खोजने का कार्य भी प्राथमिकता में शामिल है। और आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़क, वित्तीय और नवीकरण नवकरणीय क्षेत्रों में अधिक निवेश के लिए प्रयासरत है। और प्रदेश में चयनित ओडीओपी उत्पादों को अमेरिका में विपणन के अवसर प्रदान करने की संभावनाएं विद्यमान है। Start your business in thirty days की व्यवस्था का लाभ उद्यमियों को मिल रहा है। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि मध्य प्रदेश देश का हृदय प्रदेश है और स्वच्छता के क्षेत्र में मध्य प्रदेश देश में सबसे आगे है। और नवकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में रीवा जिले में स्थापित Rewa ultra mega solar power project एक प्रमुख परियोजना है, जिसकी लागत आप देखिए 4,500 करोड़ रुपए और क्षमता 750 मेगावाट है।
और उन्होंने बताया कि ओंकारेश्वर में सौर ऊर्जा से संचालित फ्लोटिंग संयंत्र की स्थापना की पहल की गई है और भविष्य में बरगी और गांधी सागर जलाशय पर भी ऐसे संयंत्र लगाने के, लगाने का विचार है, तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 15 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश सिंधी साहित्य अकादमी के निदेशक, निदेशक राजेश कुमार वाधवानी ने बताया कि आ, अकादमी ने हिं, हिं, सिंधी साहित्य के क्षेत्र में दिए जाने वाले प्रतिष्ठित सम्मान व पुरस्कारों की घोषणा कर दी है और 2019, 20 और 21 के लिए संत शिरोमणि हरि हिरदाराम जी के नाम से स्थापित साहित्य गौरव सम्मान दिए जाएंगे। और इंदौर के अमर गोपलानी को वर्ष 2019 के लिए और भोपाल के केटी दादलानी को 2020 के लिए और भोपाल के ही भगवान बाबानी, बाबानी, बाबानी को 2021 के लिए साहित्य गौरव सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। और साहित्य गौरव सम्मान में 1 लाख रुपए और अन्य सभी पुरस्कार श्रेणियों में 21,000 रुपए की सम्मान राशि दी जाएगी। और किसने खटवानी स्मृति श्रेष्ठ गद्य कृति पुरस्कार 2019 के लिए गोप गोलानी की कृति जोगन जी प्रीत को वर्ष 2020 के लिए आसूदो लच्छवानी की कृति और सोहिनी सुपिनो को और 2021 के लिए डॉक्टर नादिया मनसद की कृति मां मिंटो ए नफ्सियत को दिए जाएंगे। और खिलयदास बेगवानी स्मृति श्रेष्ठ पद्य कीर्ति पुरस्कार 2019 के लिए रश्मि रामानी की कृति मां हेकसिंदिन को वर्ष 2020 के लिए कन्है-, कन्हैयालाल मोटवानी मांदो की कृति आस जा कख को और वर्ष 2021 के लिए नंद कुमार सन्मुखानी की कृति नवापन को दिए जाएंगे। और गवंती नवानी स्मृति श्रेणी श्रेष्ठ गायिका पुरस्कार 2019 के लिए सरला नागदेव को, 2020 के लिए निशा चेलानी को और 2021 के लिए प्रिया ज्ञानचंदानी को दिए जाएंगे। और मास्टर चंद्र स्मृति श्रेष्ठ गायक पुरस्कार 2019 के लिए गोवर्धन दास उदासी बालक मंडली को, 2020 के लिए रमेश कुमार तनवानी को और 2021 के लिए दिलीप लालवानी को दिए जाएंगे। और श्रेष्ठ नाट्य निर्देशक अथवा श्रेष्ठ कलाकार पुरस्कार 2019 के लिए पर, परसराम नथानी को, 2020 के लिए स्वर्गीय ओपी आसुदानी को और 2021 के लिए कविता ईसरानी को दिए जाएंगे। और श्रेष्ठ युवा लेखक पुरस्कार 2019 के लिए गुलाब लाधानी को और 2020 के लिए राकेश सेवानी को और 2000 या आप देखेंगे 21 के लिए किरण परियानी को, यानी यानी जुड़ा हुआ है नी, ठीक है। अकादमी निदेशक ने बताया कि शीघ्र ही सम्मान समारोह का आयोजन यह कर यह सम्मान और पुरस्कार दिए जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली खबर आप देखेंगे 15 नवंबर 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय की रातापानी अब्दुल्लागंज इटारसी फोरलेन परियोजना एन एच फोर्टी सिक्स और रक्षा रक्षा मंत्रालय की ग्वालियर स्थित रक्षा अनुसंधान एवं विकास संस्थान में मैक्सिमम माइक्रोवाइल कंटेनमेंट लेबोरेटरी का वर्चुअल शिलान्यास किया है और करीब 300 करोड़ रुपए की लागत की यह लैब कोविड नाइन्टीन जैसी चुनौतियों का सामना करने में सहयोग करेगी और यह महत्वपूर्ण अनुसंधान हो सकेंगे। यह परियोजना भारतमाला परियोजना में एन एच फोर्टी सिक्स पुराना एन एच सिक्सटी नाइन उब्दुल्लागंज से बैतूल इंटर कॉरिडोर मार्ग का एक हिस्सा ही है और जो भोपाल से नागपुर की को कनेक्टिविटी देता है। इस मार्ग का 38 किलोमीटर का खंड रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य में आता है और रातापानी खंड भोपाल नागपुर कॉरिडोर का भाग है। और इस परियोजना में वन्य जीव और पर्यावरण की सुरक्षा के लिए आवश्यक उपाय शामिल हैं और वन्य जीव अभ्यारण्य क्षेत्र में पशु अंडरपास के प्रावधानों से वन्य प्राणियों को आवागमन में आसानी होगी। और इस परियोजना की कुल लंबाई आप देखें 38 किलोमीटर। इसके निर्माण में 417 करोड़ इक्यावन लाख रुपए की लागत आएगी और परियोजना का निर्माण कार्य 18 माह की अवधि में पूर्ण किया जाएगा। और इस मार्ग को चौड़ा करने से वन्य प्राणियों के आवागमन आवास पर पड़ने वाले प्रभाव को कम करने के लिए 5 बड़े पशु अंडरपास और ये आप देखें 100 मीटर, 420 मीटर, 1226 मीटर, 65 मीटर, 65 मीटर, छोटे दो छोटे पशु अंडरपास 10 मीटर 10 मीटर अधोसंरचना बनाई जाएगी। इस परियोजना में एक माइनर ब्रिज और दो व्हीकल अंडरपास का निर्माण भी किया जाना है। और इस परियोजना का प्रमुख लाभ भोपाल, होशंगाबाद, बैतूल, नागपुर की बेहद कनेक्टिविटी होगी और साथ ही भारी यातायात से सड़क उपयोगकर्ताओं को सुविधा प्राप्त होगी। रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व तक बेहतर आवागमन से पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा और रोजगार के अवसर में वृद्धि होगी और इससे जहां समय और ईंधन की बचत के साथ प्रदूषण में कमी आएगी, वहीं सड़क उपयोगकर्ता की सुरक्षा में भी सुधार होगा। और परियोजना के पूर्ण होने से क्षेत्र के लोगों को तीव्र सामाजिक और आर्थिक समृद्धि का कार्य भी हो सकेगा। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। अगली खबर है, आप देखें 15 नवंबर 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मध्य प्रदेश के लालपुर शहडोल में राज्य स्तरीय जनजातीय गौरव दिवस सम्मेलन में शामिल हुई हैं और जहां उन्होंने मध्य प्रदेश की संपूर्ण स्वास्थ्य कार्यक्रम योजना पुस्तिका का विमोचन किया है। और इस अवसर पर राष्ट्रपति ने कहा है कि जनजातीय वर्गों के कल्याण के लिए जिन विकल्पों को प्रारंभ किया गया है वे सभी राष्ट्रीय महत्व के हैं और अनुसूचित क्षेत्रों के लिए बनाए गए नए नियम जनजातीय क्षेत्रों के सशक्तिकरण और जनजातीय वर्ग को उनके अधिकार दिलाने में प्रभावी, प्रभावी, प्रभावी होंगे। और इस अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने, ये आप देखेंगे कि मंगू भाई पटेल ने पैसा अधिनियम नियमावली की प्रथम प्रति सौंपी है और बिरसा मुंडा के जन्म दिवस को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया है।
और इस अवसर पर आप देखें राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने कहा है कि आज से मध्य प्रदेश में लागू किए गए पैसा एक्ट के नए नियम जनजातीय वर्ग के सामाजिक एवं आर्थिक सशक्तिकरण में महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे और इन नियमों के लागू होने से ग्राम सभाएं बहुत अधिक शक्तिशाली हो जाएंगी। पैसा एक्ट के नए पेसा एक्ट के नए नियमों के अनुसार जल, जमीन और जंगल का प्रबंधन, छोटे मोटे विवादों का निराकरण, स्वास्थ्य केंद्र और स्कूल आंगनबाड़ी केंद्रों का निरीक्षण, विभिन्न योजनाओं की मॉनिटरिंग आदि कार्य ग्राम सभा के हाथों में होंगे। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि पे, पेसा एक्ट के नए नियमों के अनुसार प्रत्येक वर्ष पटवारी को गांव जमीन का नक्शा, खसरा नकल गांव में लॉकर लाकर ग्राम सभा में दिखाने होंगे और जिससे रिकॉर्ड में कोई गड़बड़ी ना कर सके और गड़बड़ी होने पर ग्राम सभा को उसे ठीक करने का अधिकार होगा और किसी योजना के लिए जमीन लेने के लिए ग्राम सभा की सहमति आवश्यक होगी और कोई भी व्यक्ति छल, कपट, धर्मांतर आदि कर गांव वालों की जमीन नहीं हड़प पाएगा। यदि ऐसा होता है तो ग्राम सभा को उसे वापस करवाने का अधिकार भी होगा। और रेत, खदान, गिट्टी, पत्थर के ठेके देना या नहीं, यह भी ग्राम सभा तय करेगी और इन्हें पहले जनजातीय समाज सरकार सहकारी समिति को दिया जाएगा। और तालाबों का प्रबंधन, उनमें मत्स्य खेत, सिंघाड़ा उगाने की सहमति ग्राम सभा देगी। ग्राम सभा ही सौ एकड़ सिंचाई तालाब का प्रबंधन, वनोपज का संग्रहण और न्यूनतम मूल्य निर्धारित करेगी। तो ग्राम पंचायतों को मजबूत बनाने की बात हो रही है। पेसा एक्ट के नए नियमों के अनुसार जनजातीय क्षेत्रों में मनरेगा के पैसे से कौन सा कार्य कराया जाए यह ग्राम सभा ही तय करेगी। कार्य का मास्टर रोल भी ग्राम सभा देखेगी। यदि ग्राम से मजदूरों को बाहर ले जाना है तो पहले ग्राम सभा की को जानकारी देनी होगी। गांव में बाहर से आने वाले व्यक्ति की जानकारी भी ग्राम सभा को देनी होगी। जनजातीय क्षेत्रों में सिर्फ लाइसेंसधारी साहूकारों की ही निर्धारित ब्याज दर पर पैसा उधार दे पाएंगे और इसकी जानकारी भी ग्राम सभा को देनी होगी। अधिक ब्याज लेने पर कार्रवाई होगी और हितग्राही मूलक योजना में पहले किसी लाभ मिले और यह प्राथमिकता ग्राम सभा तय करेगी और बिना ग्राम सभा की अनुमति के कोई नई शराब की दुकान नहीं खुलेगी और किसी शराब दुकान को हटाने की अनुशंसा ग्राम सभा कर सकेगी और छोटे झगड़े सुलझाने का अधिकार भी ग्राम सभा को होगा। और जनजातीय क्षेत्रों में आप देखेंगे किसी थाने में एफआईआर दर्ज होने पर इसकी सूचना ग्राम सभा को देनी होगी और स्कूल, स्वास्थ्य केंद्र, आंगनबाड़ी केंद्र, आश्रमशालाएं, छात्रावास आदि के निरीक्षण का अधिकार भी ग्राम सभा को होगा। मेला बाजार का प्रबंधन भी ग्राम सभा करेंगी और नए नियमों को प्रभावी ढंग से लागू किए जाने के लिए पैसा पैसा पेसा को कोऑर्डिनेटर बनाए जाएंगे। अच्छी बात है। और गांधी जी तो आप देखिए पहले ही आप देखिए शक्ति सशक्तिकरण के एक तरह से पंचायतों की मजबूती की ओर थे। और आपको एक और बात बताऊं, अगर आप देखिए गांधी जी कुछ समय तक और जिंदा रहते ना तो पंचायतों को संविधान में जगह 1950 में ही मिल गया होता, जो आप देखते हैं तिहत्तर और चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा दिया गया है।
पंचायतों की मजबूती पर वो बड़ा जोर देते थे। अगली खबर 17 नवंबर 2022 की है। नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि पीएम स्वनिधि योजना के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश देश में अव्वल है। योजना में अभी तक मध्य प्रदेश में छह लाख से अधिक स्ट्रीट वेंडर को ऋण वितरित किया जा चुका है। और इसमें आप देखें, नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि पीएम स्वनिधि योजना के प्रथम चरण में पांच लाख शहरी पथ विक्रेताओं को चार सौ अंठानवे करोड़ सतहत्तर लाख रुपए का ऋण वितरित कर मध्य प्रदेश देश में प्रथम स्थान पर है। और पीएम स्वनिधि योजना के द्वितीय चरण में बीस हजार रुपये ऋण राशि संतानवे हजार पाँच सौ आठ शहरी पथ विक्रेताओं को एक सौ चौरानवे करोड़ चौहत्तर लाख रुपए का ऋण वितरित कर देश में द्वितीय स्थान पर है। और पीएम स्वनिधि योजना के तृतीय चरण में आप देखें सत्रह सौ छब्बीस शहर शहरी पथ विक्रेताओं को आठ करोड़ उनसठ लाख रुपए का ब्याज मुक्त ऋण प्रदान किया गया है। और साथ ही दो लाख छब्बीस हजार स्ट्रीट में वेंडर्स ने डिजिटली लेन देन कर तीन करोड़ पंद्रह लाख रुपए का कैशबैक प्राप्त किया है। और ये, ये योजना 24 मार्च 2022 को एवं इससे पूर्व शहरी क्षेत्रों में वेंडिंग कर रहे ऐसे सभी पथ विक्रेताओं के लिए है लागू है जिनके पास शहरी स्थानीय निकायों द्वारा जारी सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग पहचान पत्र है। कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान नगरीय क्षेत्र में सबसे ज्यादा प्रभावित वर्ग स्ट्रीट वेंडर्स को 10, 20 और पचास हजार रुपए की कार्यशील, कार्यशील पूंजी ऋण प्रदान किए जाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा पीएम स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना पीएम स्वनिधि जुलाई 2020 से प्रारंभ की गई है। और योजना के प्रथम चरण में आप देखिए दस हजार रुपये का ब्याज मुक्त ऋण दिया जाता है और इससे इसे समय पर चुका देने पर बीस हजार और फिर पचास हजार रुपये का ऋण दिया जाता है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखेंगे 18 नवंबर 2022 को प्रगति मैदान नई दिल्ली में चल रहे इकतालीसवें भारतीय भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 में मध्य प्रदेश दिवस समारोह का सांस्कृतिक भव्यता के साथ आयोजन हुआ है। और कार्यक्रम का शुभारंभ लघु उद्योग निगम अध्यक्ष इमरती देवी, सचिव सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम पी नरहरि और महाप्रबंध लघु उद्योग निगम रोहित सिंह और आवासीय आयुक्त पंकज राग द्वारा दीप प्रज्वलित कर दिया गया है। और सचिव पी नरहरि ने बताया कि आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर आयोजित इस व्यापार मेले में मध्य प्रदेश मंडप का निर्माण वोकल फॉर लोकल और लोकल टू ग्लोबल थीम पर किया गया है। और यह मंडप इंदौर में निकट भविष्य में होने वाले ग्लोबल इन्वेस्टर समिट और प्रवासी भारतीय दिवस में भाग लेने के लिए आगं-, आगंतुकों को नियंत्रित, निमंत्रित करता है। यह मंडप आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश रोड मैप सहित प्रदेश के नीतियों और आप देखेंगे कि उपलब्धियों, सांस्कृतिक धरोहर, कला और संस्कृति का अवलोकन करने का अवसर प्रदान करता है। शिल्प और भोपाल की जरी जरदोजी कला का संजीव प्रदर्शन भी मंडप में किया जा रहा है। और इसके बाद आप देखेंगे मध्य प्रदेश समारोह में समारोह में प्रदेश की समृद्ध संगीत और नृत्य विरासत का प्रदर्शन भी किया गया है। और सांस्कृतिक कार्यक्रम में आप देखेंगे, कार्यक्रम में भेरू सिंह चौहान और समूह ने समूह ने मालवा क्षेत्र के कबीर लोक गायन और संजय महाजन एवं समूह ने निवाड़ क्षेत्र के गणगौर लोक नृत्य की मनमोहक प्रस्तुति भी दी है। और समारोह में शासकीय और निजी क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए पुरस्कार भी वितरित किए गए हैं। और मध्य प्रदेश माटी कला बोर्ड को पहला पुरस्कार और मध्य प्रदेश ग्रामीण आजीविका मिशन को दूसरा पुरस्कार प्राप्त हुआ है इसमें। ठीक है, अगली खबर आप देखेंगे 20 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश के प्रमुख सचिव पर्यटन और संस्कृति विभाग की प्रमुख सचिव एवं मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड के प्रबंध संचालक शिव शेखर शुक्ला ने बताया कि मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड द्वारा खंडवा जिले के हनुवंतिया टापू में प्रदेश के सबसे बड़े आयोजनों में से एक जल महोत्सव के सातवें संस्करण का आयोजन 28 नवंबर 2022 से किया जाएगा। और दो माह तक चलने वाले इस वाटर वाटर कार्निवल का शुभारंभ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान करेंगे और इसका समापन 28 जनवरी 2023 को होगा। और शिव शेखर शुक्ला ने बताया कि जल महोत्सव देश भर के एडवेंचर लवर्स के लिए आदर्श गंतव्य के रूप में स्थापित हो चुका और पर्यटकों के उत्साह और आनंद को बढ़ाने के लिए इंदिरा सागर बांध के बैक वाटर पर स्थित हनुवंतिया टापू पर फ्लाइंग इन्फ्लेटेबल बोट एक्टिविटी आयोजित की जा रही है और देश में पहली बार पर्यटक इस तरह की गतिविधि का आनंद लें। और स्कूबा ड्राइविंग, बोरियामल द्वीप पर night safari, luxury regal series boat, 40 feet high rope swing और आप देखेंगे जिप साइकिल, पैरामोटरिंग, पैरासेलिंग और speed boat, jet ski, hot air ballooning, motor boat riding इत्यादि एडवेंचर गतिविधियां प्रमुख आकर्षण होंगी। और इस अवसर पर एक वीडियो फिल्म भी दिखाई जाएगी। और शुक्ला ने बताया कि टूरिज्म बोर्ड द्वारा सनसेट डिजर्ट कैंप के साथ मिलकर हनुवंतिया टापू में स्थित टेंट सिटी का संचालन पर्यटकों के लिए किया जा रहा है। और इस टेंट सिटी में 104 लग्जरी स्विस टेंट्स के साथ कॉरपोरेट सम्मेलनों के लिए एसी सम, एसी सम्मेलन हॉल की सुविधा मिलेगी। और जल महोत्सव में केरल के प्रसिद्ध करेली समूह के द्वारा वेलनेस स्पा, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय एंगलर्स की तीन दिवसीय एंगलिंग स्पोर्ट इवेंट, संगीत समारोह, पतंग उत्सव जैसी अनेक गतिविधियां पर्यटकों के मनोरंजन के लिए आयोजित की जाएंगी। और याद रहे, इंदिरा सागर बांध के तट पर स्थित हनुवंतिया टापू को एक आदर्श पर्यटन स्थल विकसित करने के उद्देश्य से प्रत्येक वर्ष मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड द्वारा जल महोत्सव का आयोजन किया जाता है। और जल महोत्सव को जनवरी 2022 में स्पेन में India's unique water and adventure carnival से सम्मानित किया गया है। 2017 में भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा सबसे अनोखे नवीन पर्यटन उत्पाद वर्ष 2015-16 हेतु सम्मानित किया जा चुका है। और जल महोत्सव 2021 के 60 दिन, दिनों के दौरान दो लाख चालीस हजार से ज्यादा लोगों ने भ्रमण भी किया था। इसका क्या किया था? भ्रमण भी किया था।
अगली खबर है आपकी 21 नवंबर 2022 को जारी सूची में सीएम हेल्पलाइन में बिजली शिकायत निवारण में मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र बिजली वितरण कंपनी के इंदौर समेत सभी 15 जिले ए ग्रेड में आए हैं। किसमें आए हैं? ए ग्रेड में शामिल हुए हैं। और उपभोक्ता उपभोक्ता सुविधाओं में बढ़ोतरी, बिजली आपूर्ति को लेकर सघन पर्यवेक्षण और 15 जिलों में नोडल अधिकारी द्वारा दैनिक समीक्षा कराए जाने से सीएम हेल्पलाइन नंबर जो 181 में आने वाली बिजली शिकायतों का तेजी से एवं सर्वमान्य तरीके से समाधान हो रहा है। और मध्य प्रदेश में आप देखेंगे कि जो आप देखिए पश्चिमी आपका क्या है, पश्चिम क्षेत्र बिजली वितरण कंपनी है ना, ये इंदौर के प्रबंध निदेशक अमित तोमर ने बताया कि ए ग्रेड मिलना समय पर नियम नियमानुसार और संतुष्टि के साथ कार्य कराए जाने की पुष्टि करता है। मालवा निवाड़ में कंपनी स्तर पर मुख्य महाप्रबंधक रिंकेश कुमार वैश्य और संयुक्त सचिव तरुण उपाध्याय सीएम हेल्पलाइन में आने वाली शिकायतों के निराकरण की प्रतिदिन समीक्षा करते हैं। और प्रबंध निदेशक ने बताया कि साथ ही पंद्रह जिलों के अधिकारी भी अपने क्षेत्र की बिजली समस्याओं और शिकायतों का समय पर उचित तरीके से समाधान कराते हैं। और आप देखेंगे कि इससे पी सीएम हेल्पलाइन एक सौ इक्यासी के मापदंडों के अनुसार शिकायतों के समाधान में पिछले सात माह से कंपनी की स्थिति में सतत सुधार आ रहा है और पिछले कुछ जिले बी श्रेणी में थे, अब सभी पंद्रह जिले ए श्रेणी में आ गए हैं। और ताजा जारी सूची में शाजापुर, इंदौर, आगर मालवा, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, देवास, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, बुरहानपुर, रतलाम, मंदसौर, नीमच और उज्जैन जिला ए श्रेणी में है। किसमें? ए श्रेणी में है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। 22 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश के ब्लाइंड क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा जिला प्रशासन के सहयोग से आगामी 10 दिसंबर 2022 को इंदौर के खालसा स्टेडियम में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरे टी ट्वेंटी विश्व कप ब्लाइंड क्रिकेट मैच का आयोजन किया जाएगा, जो आंखों से नहीं देख पाते हैं ना उन्हीं की। और इस हेतु 22 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बिलियन कन्वेंशन सेंटर में पहले पोस्टर का अनावरण भी किया है। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि एसोसिएशन का यह एक बड़ा प्रयास है और राज्य सरकार द्वारा एसोसिएशन को हर संभव सहयोग प्रदान किया जाएगा। और क्रिकेट आयोजक डॉक्टर अनिल भंडारी ने बताया कि भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व खिलाड़ी युवराज सिंह इस विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर हैं। वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट लिमिटेड से समुद्र cricket association for the blind in India और विकलांगों के लिए समर, समर्थनम ट्रस्ट, ट्रस्ट नेत्रहीनों के लिए टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट टूर्नामेंट के तीसरे संस्करण का आयोजन किया जा रहा है, जो दिसंबर 2022 में भारत के विभिन्न शहरों में होगा। और इस मेगा इवेंट में आप देखिए 10 देश Australia, Bangladesh, England, Nepal, New Zealand, Pakistan, दक्षिण अफ्रीका, श्रीलंका, वेस्टइंडीज और मेजबान भारत हिस्सा लेंगे। और याद रहे भारत की एकमात्र ऐसा देश है जिसने दिसंबर 2012 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और दिसंबर 2022, 2014 में वनडे वर्ल्ड कप और जनवरी 2016 में टी ट्वेंटी एशिया कप समेत इंटरनेशनल चैंपियनशिप के सभी फॉर्मेट जीते हैं। क्या जीते हैं? सभी फॉर्मेट जीते हैं।
आगे देखेंगे 22 नवंबर 2022 को भोपाल के बिशनखेड़ी स्थित मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी में शुरू हुई पैंसठवीं राष्ट्रीय पिस्टल शूटिंग चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों ने टीम इवेंट में पहला पदक हासिल किया है। और मध्य प्रदेश की यशराज यादव, अक्षत तांबे और हरिओम ने 25 मीटर जूनियर सिविलियन चैंपियनशिप में कांस्य पदक अपने नाम किया है। और इस इवेंट में तमिलनाडु ने स्वर्ण पदक और पंजाब ने रजत पदक हासिल किया है। और इस प्रकार आप देखें 25 मीटर जूनियर पुरुष टीम इवेंट में तमिलनाडु ने स्वर्ण पदक, हरियाणा ने रजत पदक और पंजाब ने कांस्य पदक हासिल किया है। और नेशनल पिस्टल चैंपियनशिप के इंडिविजुअल इवेंट में आंध्र प्रदेश के मुकेश निल्ला वल्ली ने स्वर्ण और राजस्थान की अभिनव चौधरी ने रजत और राजस्थान की ही अक्षय कुमार ने कांस्य पदक हासिल किया है। और 25 मीटर से सिविलियन चैंपियनशिप में पुनः आंध्र प्रदेश के मुकेश निल्ला वल्ली ने अपने खाते में एक और स्वर्ण पदक का इजाफा किया है। और इसी इवेंट में राजस्थान के अक्षय कुमार ने रजत और तमिलनाडु के मीसाक मीसाक पुत्तुदुरई ने कांस्य पदक जीता है। और पैंसठवीं राष्ट्रीय पिस्टल शूटिंग चैंपियनशिप में 25 मीटर डेफ पुरुष इवेंट में उत्तराखंड की अभिनव देशपाल ने स्वर्ण और महाराष्ट्र की चेतन हनुमंत सपकाल ने रजत और हरियाणा की शुभम वशिष्ठ ने कांस्य पदक हासिल किया है। और पैंसठवें राष्ट्रीय पिस्टल शूटिंग चैंपियनशिप में खेल और युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने विजेताओं को पदक से सम्मानित किया है। और इस अवसर पर खेल और युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने कहा कि मध्य प्रदेश में इस साल के अंत में राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप के अलावा दिसंबर माह में नेशनल घुड़सवारी और नेशनल महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप का आयोजन होगा। जनवरी में खेलो इंडिया यूथ गेम्स मध्य प्रदेश के आठ शहरों में आयोजित हो रहे हैं और इस नेशनल चैंपियनशिप में लगभग पाँच हज़ार से ज़्यादा खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। और पैंसठवीं राष्ट्रीय पिस्टल शूटिंग चैंपियनशिप का आयोजन आप देखेंगे 20 नवंबर से 10 दिसंबर 2022 तक किया जा रहा है, तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखेंगे 27 नवंबर 2022 की है। इस दिन मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग के अधिकारी अरुण शर्मा ने बताया कि नई दिल्ली में हुए इकतालीसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 में मध्य प्रदेश मंडप ने विशेष प्रस्तुति से कांस्य पदक प्राप्त किया है। और मध्य प्रदेश शासन की ओर से मध्य प्रदेश मंडप के डायरेक्टर बी एन तिवारी ने यह पुरस्कार लिया है। और मेले में आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के रोडमैप सहित राज्य सरकार की जन कल्याणकारी नीतियों, उपलब्धियों, सांस्कृतिक धरोहर, कला और संस्कृति का प्रदर्शन किया गया है। और इसके साथ ही छतरपुर की माटी शिल्प और भोपाल की जरी जरदोजी शिल्प कला के सजीव प्रदर्शन से राज्य की कला और सांस्कृतिक समृद्धि की झलक प्रस्तुत की गई है। और दिल्ली के प्रगति मैदान में इस साल आयोजित इकतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में स्वदेशी कंपनियों का जोड़ देखने को मिला है। वहीं स्वदेशी कंपनियों के प्रोडक्ट्स भी लोगों को खूब पसंद आए हैं और इस कारण अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में स्वदेशी कंपनियों ने काफ़ी अच्छा बिजनेस भी किया है। और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला छोटी छोटी स्वदेशी कंपनियों के लिए यह एक अच्छा प्लेटफॉर्म उभर कर बनकर उभरा है।
अगली खबर है, आप देखेंगे 27 नवंबर 2022 को संस्कृति विभाग की साहित्य अकादमी द्वारा कैलेंडर वर्ष 2019 के कीर्ति पुरस्कारों की घोषणा की गई है। और इसमें आप देखेंगे तेरह भारतीय और पंद्रह प्रादेशिक कीर्ति पुरस्कार शामिल हैं। और अखिल भारतीय पुरस्कार में प्रति रचनाकार एक लाख रुपए और प्रादेशिक पुरस्कार में प्रति रचनाकार इक्यावन हजार रुपये के साथ शॉल, श्रीफल और स्मृति चिन्ह और प्रशस्ति पत्र से अलंकृत किया गया है। और आप देखेंगे अखिल भारतीय कीर्ति पुरस्कार में देखें तो अखिल भारतीय पंडित माखनलाल चतुर्वेदी निबंध पुरस्कार ये डॉक्टर मनोज पांडे नागपुर की हैं, कीर्ति है इनकी आलोचना के लिए के नए परिप्रेक्ष्य को। अखिल भारतीय गजानन माधव मुक्ति बोध एक कहानी सच्चिदानंद जोशी दिल्ली की कीर्ति, दिल्ली के हैं, कीर्ति है इनकी पल भर की पहचान। अखिल भारतीय राजा वीर सिंह देव उपन्यास ये प्रोफेसर आप देखिए मनीषा शर्मा अमरकंटक की कीर्ति अमरकंटक की हैं और कीर्ति है इनकी ए इश्क को। अखिल भारतीय आचार्य रामचंद्र शुक्ल आलोचना के लिए डॉक्टर कविता भट्टे उत्तराखंड की है, इनकी कृति है भारतीय साहित्य में जीवन मूल्य को। अखिल भारतीय पंडित भवानी प्रसाद मिश्र गीत और हिंदी गजल ये ये है कौन, डॉक्टर आर पी सारस्वत सहारनपुर के हैं, इनकी कृति है तुम बिन को। अखिल भारतीय अटल बिहारी वाजपेयी कविता के लिए डॉक्टर इंदु राव हरियाणा की है, इनकी कृति है छाएं संस्कृति की। और आप देखें अखिल भारतीय कुबेर नाथ राय ललित निबंध के लिए ये राजेंद्र जैन है, दिल्ली की दिल्ली के हैं, कृति है इनकी ईश्वर की आत्मकथा। अखिल भारतीय विष्णु प्रभाकर ये आत्मकथा जीवनी के लिए डॉक्टर कुलदीप चंद अग्निहोत्री को मोहाली के हैं, ये इन्हें मिला है श्री, इनकी कृति है श्री गुरु नानक देव जी। अखिल भारतीय निर्मल वर्मा संस्करण जो प्रोफेसर सूर्यप्रकाश चतुर्वेदी इंदौर की हैं, कृति है इनकी बदलती हवाएं। अखिल भारतीय महादेवी वर्मा रेखाचित्र ये प्रशांत पोल है जबलपुर की है, इनकी कृति है बे पंद्रह दिन। अखिल भारतीय प्रोफेसर विष्णुकांत शास्त्री यात्रा वृतांत के लिए डॉक्टर सुधा गुप्ता को अमृता है, ये अमृता कटनी की है, कृति चल है इनकी चलें भ्रमण की ओर। अखिल भारतीय भारतेंदु हरिश्चंद्र अनुवाद है इनका संतोष रंजन भोपाल की, इनकी कृति है थैलमा मेरी कोरेली। और अखिल भारतीय नारद मुनि फेसबुक ब्लॉग नेट पुरस्कार अजय जैन विकल्प इंदौर के उनके पेज फेसबुक ब्लॉग नेट को दिया गया है। प्रादेशिक कीर्ति पुरस्कार वृंदावन लाल वर्मा उपन्यास पुरस्कार है डॉक्टर अश्विनी कुमार दुबे इंदौर को मिला है, इनकी कृति है किसी शहर में। सुभद्रा कुमारी चौहान कहानी है डॉक्टर गरिमा संजय दुबे को इंदौर के हैं, कृति है इनकी दो ध्रुवों के बीच की आस को। और श्री कृष्ण सरल कविता गुरु सक्सेना नरसिंहपुर की कृति है इनकी सीता वनवास को। प्रादेशिक आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी आलोचना इन्हें बूलाकार इंदौर की कृति साहित्य मीमांसा को दिया गया है। हरिकृष्ण प्रेमी नाटक ये अशोक मनवानी को दिया गया, भोपाल के हैं, कृति है इनकी वतन आजाद देखूं।
और राजेंद्र अनुरागी डायरी ये राजेंद्र अवस्थी को दिया गया लावा ग्वालियर के हैं। कृति है अतीत के शब्द बिंब। पंडित बालकृष्ण शर्मा नवीन प्रदेश के लेखक की पहली कृति है, ये डॉक्टर अन्नपूर्णा सिसोदिया को दिया गया, अशोकनगर की है। इनकी कृति है औरत बुद्ध नहीं होती। और ईश्वरी लोक भाषा विषयक ये आचार्य दुर्गाचरण शुक्ल को टीकमगढ़ के हैं, कृति है मदन रस बरसे को। हरि कृष्ण देवसरे ये बाल साहित्य के लिए डॉक्टर प्रेम लता नीलम को दमोह की है, कृति है इनकी गले का हार। नरेश मेहता ये संवाद पटकथा लेखन के लिए संदीप शर्मा धार के पटकथा लेखन प्रयाग प्रयाग प्रवाह और जयतु सिंहस्थ को। जैनेन्द्र कुमार जैन ने लघु कथा है डॉक्टर गिरी जे सक्सेना को भोपाल की कृति है इनकी चाणक्य के दांत। और जैन आप देखेंगे सेठ गोविंद दास एकांकी ये डॉक्टर सुधीर आजाद भोपाल के हैं, इन्हें मिला है। इनकी कृति है मैं खुदीराम त्रिलोकनाथ बोस हूँ को। और शरद जोशी व्यंग के लिए मीरा जैन को मिला है, उज्जैन की है, इनकी कृति है हेल हादसा को। वीरेंद्र मिश्र गीत राजेंद्र शर्मा को मिला अक्षर भोपाल के लिए, कृति है इनकी संबोधन को। दुष्यंत कुमार गजल के लिए मिला है पुरस्कार डॉक्टर प्रियंका त्रिपाठी शहडोल की कृति है इनकी गुनगुनी सी धूप को दिया गया है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला अगली खबर है ये 28 नवंबर 2022 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित भव्य शिल्प गुरु राष्ट्रीय पुरस्कार सम्मान समारोह में मध्य प्रदेश के एक सिद्ध हस्त हस्तशिल्प कलाकार को शिल्प गुरु पुरस्कार एवं पांच श्रेष्ठ हस्तशिल्पियों को हस्तशिल्प के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने सम्मान समारोह में शिल्प गुरु पुरस्कार विजेताओं को सम्मान स्वरूप सोने का सिक्का, दो लाख रुपए की राशि और ताम्रपत्र, शॉल और प्रमाण पत्र और हस्तशिल्प राष्ट्रीय पुरस्कार विजेताओं को एक लाख रुपए की राशि, ताम्रपत्र और प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है। मध्य प्रदेश के धार जिले के मोहम्मद यूसुफ खत्री को बाग पेंट हस्तशिल्प विरासत संरक्षण के लिए वर्ष 2017 का शिल्प गुरु पुरस्कार प्रदान किया गया है। धार जिले के मोहम्मद नसीर को साड़ी हस्त ब्लॉक पेंटिंग शिल्प और मुबारक खत्री को बांस दरी पर्दे पर हस्त ब्लॉक पेंट तथा नीमच जिले के स्वर्गीय प्रदीप झरिया और पवन कुमार झरिया को विलुप्त तारापुर हस्त छप्पा छपाई कला के लिए वर्ष 2017 के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और स्वर्गीय प्रदीप झरिया का पुरस्कार उनकी धर्मपत्नी अनुसुईया झरिया ने लिया है। और धार जिले के मोहम्मद बिलाल खत्री को बांस चटाई हस्त ब्लॉक पेंट के लिए वर्ष 2018 के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और उक्त सम्मान समारोह में वर्ष 2017, 18 और 19 के लिए देश भर से नामित किए गए हस्तशिल्प से जुड़े विभिन्न क्षेत्रों के 30 शिल्पियों को शिल्प गुरु पुरस्कार और 78 हस्तशिल्पियों को राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और 2022 में 2002 में शुरू किए गए शिल्प गुरु पुरस्कार ऐसे सर्वश्रेष्ठ सिद्ध हस्त हस्तशिल्पियों को दिया जाता है जिन्होंने हस्तशिल्प के क्षेत्र में गुरु की भूमिका निभाते हुए संबंधित कला को आगे बढ़ाने के लिए बेहतरीन काम किया है। क्या है? बेहतरीन काम किया है।
अगली खबर देखेंगे 28 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश के ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने बताया कि प्रदेश के इतिहास में 27 नवंबर को सर्वाधिक बिजली मांग का नया रिकॉर्ड कायम हुआ है। इस दिन प्रदेश में बिजली की मांग आप देखिए पंद्रह हजार सात सौ अड़तालीस मेगावाट दर्ज हुई है। इससे पूर्व प्रदेश में सर्वाधिक बिजली की मांग 24 दिसंबर 2021 को पंद्रह हजार छह सौ बानवे मेगावाट दर्ज की गई थी। और प्रदेश में जब बिजली की मांग 15,748 मेगावाट दर्ज हुई तो उस दौरान मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी जबलपुर सागर रीवा संभाग में 4,319 मेगावाट, मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी भोपाल ग्वालियर संभाग में 4,808 मेगावाट और मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी इंदौर व उज्जैन संभाग में बिजली की अधिकतम मांग आप देखें 6,313 मेगावाट दर्ज हुई। रेलवे को 308 मेगावाट बिजली दी गई है। और 17 नवंबर को जब बिजली की मांग आप देखिए 15,748 मेगावाट दर्ज हुई तो उस समय बिजली की सप्लाई में Madhya Pradesh power generating company के ताप और जल विद्युत गृहों का उत्पादन अंश अड़तीस सौ तेईस मेगावाट, इंदिरा सागर सरदार सरोवर ओंकारेश्वर जल विद्युत परियोजना का अंश 820 मेगावाट, सेंट्रल सेक्टर का अंश आप देखें बयालीस सौ बहत्तर मेगावाट, आईपीसी का अंश आप देखें पच्चीस सौ इक्कीस मेगावाट रहा है। अन्य स्रोत जिनमें नव नवकरणीय स्रोत और बैंकिंग भी शामिल हैं से प्रदेश को 4311 मेगावाट बिजली प्राप्त हुई है। आगे आप देखेंगे 28 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश की पर्यटन संस्कृति और धार्मिक न्याय और धर्मस्व मंत्री ऊर्जा ठाकुर ने खंडवा जिले के पर्यटन स्थल हनुवंतिया टापू में मध्य प्रदेश के वार्षिक पर्यटन कार्यक्रम जल महोत्सव के सातवें संस्करण का शुभारंभ किया है। और जल पर्यटन क्षेत्र में मिनी गोवा के नाम से देश भर में प्रसिद्ध हनुवंतिया में दो माह तक चलने वाले इस वाटर कार्निवल का समापन 28 जनवरी 2023 को होगा। और प्रमुख सचिव पर्यटन और संस्कृति एवं प्रबंध संचालक टूरिज्म बोर्ड शिवशेखर शुक्ला ने कहा है कि जल महोत्सव को अंतर्राष्ट्रीय ख्याति मिल रही है और यह प्रदेश से राष्ट्र रा, राष्ट्र और राष्ट्र से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो गया है। जल महोत्सव में पहली बार पर्यटक flying boat, floating wellness spa का स्पा का रोमांच लेंगे। और प्रमुख सचिव ने स्थानीय नागरिकों से आग्रह किया है कि पर्यटकों को गांव का भ्रमण कराएं, स्थानीय खानपान, कला कौशल और खेती बाड़ी से परिचय कराएं और जिससे ग्रामीणों को भी आमदनी होगी और पर्यटक स्थानीय कला और संस्कृति से अवगत होंगे। जल महोत्सव में केरल के प्रसिद्ध करेली समूह के द्वारा वेलनेस स्पा, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय एंगल्स की तीन दिवसीय एंग, एंगलिंग स्पोर्ट इवेंट, संगीत समारोह, पतंग उत्सव जैसी अनेक गतिविधियां पर्यटकों के लिए मनोरंजन के लिए आयोजित की जाएंगी। और आप देखिए उल्लेखनीय है कि इंदिरा सागर बांध तट पर स्थित हनुवंतिया टापू को एक आदर्श पर्यटक स्थल विकसित करने के उद्देश्य से प्रत्येक वर्ष मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड द्वारा जल महोत्सव का आयोजन किया जाता है। और जल महोत्सव खेल और प्रकृति के प्रति उत्साही लोगों को आनंद और रोमांच की अनुभूति के लिए साहसिक गतिविधियों के अवसर प्रदान करता है। जल महोत्सव में साहसिक खेलों को ध्यान में रखते हुए अन्य उत्साहवर्धक वर्धक गतिविधियां जैसे hot air ballooning, cycling, cruise boating, water parasailing, paramotoring, island camping, star gazing, bird watching आदि का भी आयोजन किया जाता है। और याद रहे 20 जनवरी 2022 को जल महोत्सव को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्पेन के मैड्रिड में भारत के अद्वितीय जल और साहसिक कार्निवल के रूप में सम्मानित किया गया है। इसके अलावा जल महोत्सव को वर्ष 2017 में भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा सबसे अनोखे अद्वितीय नवीन पर्यटन उत्पाद वर्ष 2015-16 के हेतु राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। अगली खबर आप देखेंगे, 30 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश राज्य शासन ने पेंशनरों के हित में एक बड़ा फैसला लेते हुए पेंशनरों और परिवारों पेंशनरों को छठवें और सातवें वेतनमान पर 1 अक्टूबर 2022 से पेंशन पर महंगाई राहत की दर में वृद्धि कर दी है और बढ़ी हुई राशि नवंबर 2022 से देय होगी और वित्त विभाग ने इस आशय के आदेश जारी भी कर दिए हैं। और छठवें वेतनमान में 12% की वृद्धि के बाद महंगाई राहत की दर अब 201% हो गई। सातवें वेतनमान में 5% की वृद्धि से महंगाई राहत दर 33% हो गई है। और आदेश जारी होने के पहले छठवें वेतनमान में मूल पेंशन एवं परिवार पेंशन पर एक सौ नवासी प्रतिशत की दर और सातवें वेतनमान में 28% की दर से महंगाई राहत मिल रही है। और आदेश के अनुसार 80 वर्ष या उससे अधिक की आयु के पेंशनरों को देय अतिरिक्त पेंशन पर भी महंगाई राहत देय होगी। और महंगाई राहत अधिवार्षिकी और सेवानिवृत्त असमर्थता तथा क्षतिपूर्ति पेंशन पर भी देय होगी। सेवा से पदच्युत या सेवा से हटाए गए कर्मचारियों को स्वीकार किए गए अनुकंपा भत्ता पर भी महंगाई राहत की पात्रता होगी। और परिवार पेंशन और असाधारण पेंशन प्राप्त करने वाले पेंशनरों को भी महंगाई राहत वित्त विभाग के आदेश अनुसार दे होगी। यदि किसी व्यक्ति को उसके पति पत्नी की मृत्यु के कारण अनुकंपा के आधार पर सेवा में रखा गया तो ऐसे मामलों में परिवार पेंशन पर महंगाई राहत की पात्रता नहीं होगी। यदि पति पत्नी की मृत्यु के समय वह सेवा में है तो पति पत्नी की मृत्यु के कारण देय परिवार पेंशन पर उसे महंगाई राहत की पात्रता होगी। और ऐसे पेंशनरों जिन्होंने अपने पेंशन का एक भाग सारांशीकृत कराया है उन्हें महंगाई राहत उनकी मूल पेंशन पर देय होगी। यह आदेश राज्य शासन के ऐसे सेवानिवृत्त कर्मचारियों पर लागू होगा जिन्होंने उपक्रमों, स्वशासी संस्थान, मंडल, निगम आदि में संविलियन एक पर एक मुफ्त राशि आहरित की है जो पेंशन के एक तिहाई हिस्से के प्रत्यावर्तन के पात्र होंगे। संचालक पेंशन को बैंक की शाखाओं में नमूना जांच करने और विसंगति की स्थिति में उसके समायोजन आगामी माह के भुगतानों में करने के निर्देश दिए गए हैं। और सभी पेंशन संवितरणकर्ता अधिकारी को निर्देशित किया गया है कि वे मध्य प्रदेश कोषालय संहिता 2020 के प्रावधानों को ध्यान में रखते हुए पेंशनरों को स्वीकृत महंगाई राहत का भुगतान सुनिश्चित कर सकें। तो ये आपकी महीने किसका नवंबर 2022 की घटना है, उनका एक ओवरव्यू ले लिया है। अगली क्लास में हम लोग दिसंबर 2022 में जो घटनाएं घटी थी मध्य प्रदेश में उनका भी एक ओवरव्यू ले लेंगे। उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हैं उन्हें भी देख लेंगे। आपका कोई सवाल हो मुझसे, कोई सुझाव हो मेरे लिए तो आप लोग पूछ सकते हैं। और मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हमेशा हैं। आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए।